शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। शहर के नेहरू नगर, सतरंजीपुरा, आसीनगर और लकड़गंज ये चारों जोन में पानी की समस्या दिन ब दिन बढ़ते जा रही है। इसी के मद्देनजर कार्यकारी महापौर मनीषा कोठे व स्थायी समिति तथा जल प्रदाय समिति सभापति विजय झलके इन्होंने कन्हान के जल आपूर्ति केंद्र का जायजा लिया है।
कन्हान नदी के पानी की लेवल कम हो गई है, जिस कारण पिछले तीन से चार दिनों से नेहरू नगर, सतरंजीपुरा, आसीनगर और लकड़गंज के चारों जोन में जल आपूर्ति बहुत कम हो रही है। शहर के पानी की समस्या को जल्द से जल्द दूर करने के लिए कार्यकारी महापौर मनीषा कोठे व स्थायी समिति तथा जल प्रदाय समिति के सभापति विजय झलके इन्होंने प्रत्यक्ष तौर पर कन्हान नदी के जल आपूर्ति केंद्र को भेंट दी। पानी की किल्लत के कारण लोगों को काफी दिक्कत हो रही है। इसे ध्यान में रखते हुए जल संपदा विभाग से चर्चा की गई। उसी के चलते नवेगांव खैरी के तालाब से 70 दशलक्ष घन मीटर पानी कन्हान नदी में छोड़ा गया। नवेगांव खैरी से कन्हान नदी 44 किलोमीटर का यह अंतर है, जिस कारण कन्हान नदी में यह पानी पहुंचने में 48 घंटे लगे। पानी की किल्लत के कारण नागरिकों को काफी दिक्कत हो रही थी। नवेगांव खैरी से जलापूर्ति की जाएगी, जिससे अब नागरिकों को पानी की किल्लत नहीं होगी। शहर के जिस परिसर में पानी की किल्लत होगी वह जल्द से जल्द दूर की जाएगी। ऐसे निर्देश भी इस वक्त कार्यकारी महापौर मनीषा कोठे द्वारा दिए गए हैं। जब तक नागरिकों को जलापूर्ति नहीं होती है तब तक टैंकर द्वारा जलापूर्ति की जाएगी, ऐसे भी निर्देश इस समय दिए गए हैं। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट, INBCN NEWS nagpur.